तो गाइज काफी टाइम लग जाने के बाद नथिंग फोन टू का सारा कुछ सामने आ चुका है लुक स्पेसिफिकेशन लॉंचिंग डेट और नथिंग के कुछ यूनिक फीचर तो गाइज नथिंग फोन टू नथिंग फोन वन से थोड़ा बहुत अलग नहीं बहुत अज़ी ही इंट्रस्टिंग वीडियो आपके पास आती रहें जब भी नथिंग फोन की बात चलती है तो बैक साइड से ज्यादा इसकी बाते चलती है अगर सबसे पहले यहाँ पे लुक के बारे में बात करते हैं तो जब आप Nothing Phone 2 को बैक साइड से देखते हो इसकी लाइट्स वगेरा यहाँ पे transparent back भी देखने को मिल जाता है उपर की साइड dual camera setup भी है यहाँ पे देखने में लगेगा कि Nothing Phone 1 से थोड़ा बहुत अलग है लेकिन यहाँ पे back side में जो lights वगेरा दी है इसके अंदर थोड़ी cut वगेरा भी अलग है लेकिन features भी इसके अंदर आपको अलग देखने को मिलेंगे और बाकी यहाँ पे आप देखते हो transparent back back side में दिया है dual camera setup दिया है नथिंग की branding वगेरा जो है transparent back है वो सारी आपको Nothing Phone 1 जैसे देखने को मिलेगी और यहाँ पे आप सामने के side से देखते हो तो यहाँ पे भी आपको change देखने को मिल जाता है जो punch hole पहले दिया था वो side में था अब की बार आपको बीच में punch hole देखने को मिलेगा यहाँ पे आपको symmetrical bagels देखने को मिलेगे और side से frame देखते हो तो यहाँ पे आपको flat metallic frame देखने को मिल जाती है अभी एक बार फिर से हम back side से बात करते हैं जो यहाँ पे जो lights वगेरा दी है इसका थोड़ा वो तो look change किया है लेकिन features इसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा अलग देखने को मिलेगे यहाँ पे features के बारे में बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे processing tracker आप देख सकते हो light के अंदर ही जैसे कि आप कोई भी जो मैटो या फिर Uber को कोई भी book करते हूँ तो यहाँ पे light के अंदर ही यहाँ पे आपको पता चलेगा कि आपका order कहां पर है यहाँ पे आप जो है कि light से ही track कर सकते हूँ यह features भी आपके बार आपको अलग देखने को मिलेगा और उसके अलावा आपको light में ही यहाँ पे जो लाइट दी है इससे आपको पता चलता रहेगा कि आपकी फोन की बैटरी है कितनी चार्ज हो चुकी है फुल है या फिर थोड़ी कम है यहाँ पे आपको light के अंदर ही पता चलता रहेगा और उसके अलावा बाकी charging port आप यूज करते हो तो वहाँ पे इससे सांगे के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे डिस्पले का साइड जो है थोड़ा सा मुझे लगता है कि चेंज हो सकता है यहां पे जहां तक सामने निगल के आए है 6.7 इंच और 6.5 इंच कोई एक रह सकता है यहां पे मैं L1 यहां पे आपको Certification देखने को मिल जाता है और यहां पे आपको Display के अंदर Protection भी देखने को मिलेगी जो Display आपको देखने को मिलेगी इसके अंदर आपको अच्छो Display देखने को मिलेगी और अब की बार कीजिए आपको Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 के Processor पे देखने को मिलेगी तो साथ ही इसके अंदर आपको 4700 image की बैटरी देखने को मिलेगी और यहां पे जो Wireless Charging और Wired Charging में जो है कि थोड़ा सा Difference हो सकता है 4700 image की बैटरी है बाकी Fast charging ज्यादा भी हो सकती है 33 की भी Fast charging हो सकती है यह अभी तक सामने नहीं आया है बाकी 4700 image की बैटरी यहां पे आपको देखने को मिलेगी और यहां पे आप camera setup की बात करते हो हूँ तो वही dual camera setup है 50mAh का man camera है और 50mAh का आपको ultra wide देखने को मिलेगा तो यहां पे dual camera setup की साथ ही आपको देखने को मिलेगा लुक मैंने आपको बताया है यह official ही confirm हो चुका है पहले तो twitter पे जितने भी renders विगेरा आये थे उनसे confirm नहीं थे लेकिन यह जो है कि official ही सामने आ चुका है यह जो look रहेगा यहां पे जो lights विगेरा features जितने भी मैंने आपको बताए है यह आपको nothing phone 2 के अंदर देखने को मिलेगे जहां तक की launching की बात है तो पहले अगर आपने वीडियो देखिए तो आपको पता चल चुका होगा बाकि यह 11 जुलाई को launch होने वाला है बाकि अगर आप प्राइजिंग देखते हो तो वही 35 से 40 हजार की रेज में जो की पिछली वीडियो में बताया स्टार्टिंग में प्राइज थोड़ी ज्यादा रहेगी शायद बाद में कम भी हो जाए और आपको अलग देखने को मिलें बाकि 11 जुलाई को यह launch होने वाला है इसके look features आपको कैसे लगे हैं वो आप comment section में बता सकते हो अब करता हूं कि वीडियो आपको अच्छे लिए अगर आपको वीडियो चली तो प्लीज राइक मिलता है तब तक के लिए धन्यवाद